Envelope, इसको हिंदी में भी एनवलोप ही कहते हैं। इसकी डेफिनेशन देखें सबसे पहले, वह वक्र जो एक प्राचल वाले वक्र के प्रत्येक सदस्य को स्पर्श करता है तथा उस वक्र के प्रत्येक बिंदु को कुल का कोई न कोई सदस्य स्पर्श करे तो वह वक्र एनवलोप कहलाता है। वापिस देखें इसको, वह वक्र जो एक प्राचल वाले वक्र कुल के प्रत्येक सदस्य को स्पर्श करता है, कि एनवलप वो वक्र है जो प्राचल को डिफरेंट डिफरेंट वैल्यूज़ देने पर जो उसके सदस्य प्राप्त हो रहे हैं उन सभी को स्पर्श करे तथा उस वक्र के प्रत्येक बिंदु को कुल का कोई न कोई सदस्य स्पर्श करे, दोनों साइड से, है ना, तो ऐसा वक्र एनवलप कहलाएगा। थोड़ा प्राचल भी समझ लीजिए, आप जानते हैं प्राचल पैरामीटर क्या होता है कि ये हमारे पास में वो है जिसको डिफरेंट डिफरेंट भिन्न भिन्न मान देने पर कुल के भिन्न भिन्न सदस्य प्राप्त होते हैं, प्राचल कहलाता है। कुल का समीकरण एफ एक्स वाई अल्फा बराबर zero, alpha is a parameter. एक उदाहरण लेते हैं और अच्छी तरह समझ में आएगा। वृत्त x square plus y square बराबर ए स्क्वायर, इसकी स्पर्श रेखाओं का समीकरण आप अच्छी तरह जानते हैं, y बराबर m x plus a under root one plus m square. यहाँ m को अगर हम डिफरेंट डिफरेंट वैल्यूज़ देंगे तो हमको अलग अलग स्पर्श रेखाएं प्राप्त होती हैं। तो ये जो y बराबर m x plus a under root one plus m square, m को भिन्न भिन्न मान देने पर अलग अलग स्पर्श रेखाएं दे रहा है, ये कहलाएंगे कुल के सदस्य, ठीक है ना, और m यहाँ पर कहलाएगा पैरामीटर। अब हम लेते हैं एनवेलप ज्ञात करना। एनवेलप तीन पदों में हम ज्ञात करेंगे कि वक्रकुल का समीकरण एफ एक्स वाई अल्फा बराबर ज़ीरो, नंबर वन, इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे partially with respect to parameter. यहाँ पर पैरामीटर कौन है, अल्फा है। और तीसरी बात कि फर्स्ट और सेकंड से अल्फा का एलिमिनेशन कर देंगे तो हमको एनवेलप प्राप्त हो जाएगा। इसका एक आसान रूप और ये भी कर लेते हैं साथ के साथ, तो आपको सवाल करने में कई सुविधा मिलेगी इससे, कि यदि हमारे पास में वक्रकुल का समीकरण क्वाड्रेटिक रूप में हो, द्विघाती रूप में हो, तो एनवेलप ज्ञात करना। नंबर वन, एफ एक्स वाई अल्फा बराबर जीरो, ये क्वाड्रेटिक रूप में a alpha square plus b alpha plus c equal to zero. Alpha is a parameter, alpha में क्वाड्रेटिक है, इसलिए सेकंड स्टेप में अल्फा के सापेक्ष आंशिक अवकलन, differentiate partially with respect to alpha. So two a alpha plus b बराबर ज़ीरो, कि ये इक्वेशन हमारे पास कैसी है, क्वाड्रेटिक है। सो पार्शियल डिफरेंशिएट करेंगे इसको। So two a alpha plus b equal to zero, so alpha is equal to minus b upon two a, इसको हम यहाँ रख देंगे। तो a into minus b upon two a का square plus b into minus b upon two a plus c is equal to zero. B square upon a से ए कैंसिल हो गया, four a minus b square upon two a plus c बराबर ज़ीरो, इनको साथ रखा, minus b square upon four a plus c बराबर zero, b square minus four a c equal to zero. इसका मतलब ये हुआ कि जब भी हमको पैरामीटर के अंदर इक्वेशन क्वाड्रेटिक दी हुई हो तो हम डायरेक्टली इसका envelope b square minus four a c equal to zero करके ज्ञात कर सकते हैं। इन दोनों मेथड के ऊपर एक एक सवाल लेते हैं। Find envelope y square minus x plus alpha का होल क्यूब बराबर zero, let this is number one. क्योंकि यहाँ पर पैरामीटर अल्फा है, so differentiate partially with respect to alpha, यहाँ पार्शियली और लगा दीजिए। सो माइनस ये तो जीरो हो गया, थ्री एक्स प्लस अल्फा का square equal to zero, x plus alpha बराबर जीरो एंड एक्स बराबर माइनस अल्फा या अल्फा बराबर माइनस एक्स, ठीक है। तो अल्फा की जगह आप क्या करेंगे, माइनस एक्स रखेंगे। So put alpha is equal to minus x in equation number one, तो इनको आप एक्स कर दीजिए, अल्फा is equal, क्योंकि अल्फा का एलिमिनेट करना है, so alpha is equal to minus x, so x से एक्स कैंसिल हो गया और अपने पास में आ गया वाई बराबर zero. So this is the required envelope. Next, y is equal to m x plus a under root one plus m square, find envelope. अब देखिए, या तो आप यहाँ पर पैरामीटर m के सापेक्ष आंशिक डिफरेंशिएट करिए, यहाँ किया वैसा का वैसा ही। और या हम क्या करें, इसको क्वाड्रेटिक सेट कर लेते हैं, क्योंकि एम स्क्वायर आ रहा है, एम एक्स को आप लाए इधर, y माइनस एम एक्स बराबर under root one plus m square into a, और इसको स्क्वायर कर दीजिए। Y माइनस एम एक्स का whole square is equal to a into under root one plus m square का होल स्क्वायर, और इसमें एम स्क्वायर की टर्म अलग निकाल लो, एम के अलग निकाल लो, कांस्टेंट अलग निकाल लो। तो यहाँ से हम इसको डायरेक्ट भी कर सकते हैं। और क्योंकि ये एम में क्वाड्रेटिक आ गया पैरामीटर में, so the envelope will be b square minus four a c equal to zero. So minus two x y का square minus four x square minus a square into y square minus a square equal to zero. खोल लीजिए इसको, इसको भी गुणा कर दो। So four x square y square, four x square y square minus minus plus four a square y square, और ये minus a square into minus four, तो four a square x square, और ये माइनस फोर ए फोर बराबर जीरो। ये दोनों कैंसिल, और यहाँ से फोर ए स्क्वायर तीनों में से कॉमन, तो y square plus x square minus a square equal to zero. Four a square चला जाएगा जीरो में, and we get x square plus y square is equal to a square. This is the circle. तो ये हमारे पास में ऐसा सर्किल आ रहा है, एनवेलप बन रहा है, जिसके हर बिंदु पर इस प्रकार की स्पर्श रेखा आएगी, और ये जितनी भी स्पर्श रेखाएं आएंगे एम को भिन्न भिन्न मान देने पर, ये सारी की सारी इस वृत्त की स्पर्श रेखाएं हैं। So this is the required envelope. Simple है। उन सरल रेखाओं का एनवेलप ज्ञात करिए जो निम्न वक्रों का ध्रुवांतर रेखाओं के सिरों पर समकोण बनाती हुई खींची गई हों। <clears throat> उन सरल रेखाओं का एनवेलप ज्ञात करिए जो निम्न वक्रों को का ध्रुवांतर रेखाओं के सिरों पर समकोण बनाती हुई खींची गई हों। तो ये अपने पास में एक कर्व दिया हुआ है, r raise to n is equal to a raise to n cos n theta. तो सपोज करो ये दिस इज द कर्व, और इसकी ध्रुवांतर रेखाओं के सिरों पर समकोण बनाती हुई, तो ये ध्रुवांतर रेखा हो गई ओ पी, और इसके सिरे के ऊपर समकोण, ये समकोण बना दिया नब्बे डिग्री, ठीक है, राइट एंगल। और इसका हमको एनवेलप निकालना है, यानी इस पॉइंट का लोकस चाहिए हमको, locus of the point P. तो ये तो कर्व के ऊपर कोई भी जनरल पॉइंट ले लिया आर थीटा, और यहाँ पर जिसका लोकस चाहिए ये हमने लिया P point capital R alpha.
तो ओ ये जो रेडियस वेक्टर आ रहा है इसकी लंबाई कैपिटल आर हो गई और एंगल इसका हो गया alpha. Q point R theta है, ये पूरा का पूरा एंगल हो गया theta and therefore this is theta minus alpha. ये इनिशियल लाइन और ये अपने पास O Q is equal to R. Given curve के ऊपर कोई भी एक पॉइंट लिया अपन ने, P point R alpha, so it will satisfy to the curve A R की power n is equal to a raise to n cos n alpha. Take any point Q R theta perpendicular to O P, O P के ऊपर लंब रेखा के ऊपर ये पॉइंट लिया एक क्यू पॉइंट आर थीटा। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, ये ट्राइंगल यूज करते हैं O P Q. So cos theta minus alpha, क्योंकि राइट एंगल ट्राइंगल है, cos theta minus alpha is equal to R upon small r and R is equal to R cos theta minus alpha. Ultimately क्या है कि हमको इस पी पॉइंट का लोकस निकालना है, है ना, एनवेलप में यही तो करना है अपने को कि एलिमिनेट करना है अपने को अल्फा को, है ना, और आर को भी हटाना है। तो इसलिए हम क्या चाहते हैं, आर और अल्फा के लिए वैल्यूज़ लेके आते हैं। तो ये जो आर की वैल्यू आ रही है, है ना, तो इसके अंदर हम यहाँ से एक नंबर से आर की वैल्यू रख देते हैं। आर बराबर ए कॉस एन अल्फा की पावर वन अपॉन एन, और ये एज it is आ गया नंबर दो। अब आपको अल्फा को और हटाना है, है ना, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, टेकिंग लॉग, लॉगरिथमिक डिफरेंशिएशन करेंगे हम। So a log a plus one upon n log cos n alpha बराबर log r plus log cos theta minus alpha and differentiate partially with respect to alpha. तो ये ज़ीरो हो गया, one upon n as it is, cos n alpha का लॉग का हो गया one upon cos n alpha into minus sine n alpha into n, ताकि ये एन से एन कैंसिल हो गया। लॉग आर का ज़ीरो क्योंकि अल्फा के सापेक्ष चल रहा है, पार्शियल डिफरेंशिएशन है, और इसका ले में one upon cos theta minus alpha into cos का हो गया साइन थीटा माइनस अल्फा। ठीक है, लॉगरिथमिक डिफरेंशिएशन यूज किया अपन ने। कॉस का जो नेगेटिव आया ना साहब यहाँ पे माइनस, वो क्या कि थीटा माइनस अल्फा का और करेंगे तो ये माइनस और हट जाएगा, तो ये प्लस बन जाएगा। So tan n alpha is equal to minus Tan theta minus alpha, ठीक है। So n alpha is equal to minus theta minus alpha, that is minus theta plus alpha. So alpha is equal to alpha alpha दोनों साथ रख लेते हैं, इसको इधर ले आओ, अल्फा बराबर ये जाएगा इधर theta upon one minus n. So alpha की वैल्यू आ गई और इस अल्फा को हम क्या करेंगे, यहाँ से एलिमिनेट कर लेते हैं तो अपने पास एनवेलप प्राप्त हो जाएगा। So put theta alpha is equal to theta upon one minus n in relation number two. So A cos n into theta upon one minus n power one upon n r cos theta minus alpha की जगह theta upon one minus n. This is equal to r cos one minus n को एलसीएम ले लिया, सो थीटा से थीटा कैंसिल और माइनस एन थीटा रह गया, माइनस कॉस में कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। So cos n theta upon one minus n. So r will be, अब देखो यहाँ भी cos n theta upon one minus n है, यहाँ भी अपन ने सेम बना लिया, तो ये जाएगा इस साइड में, ठीक है, और ये आर बराबर हो गया, ये तो एज it is आ ही गया, ये नीचे आएगा, ये ऊपर गया वापस, है ना, माइनस वन हो गया, so one minus n upon n, तो आर बराबर A cos n theta upon one minus n की power one minus n upon n and implies, अब हम चाहते हैं कि यहाँ की ये पावर हटे, तो इसलिए आप क्या करेंगे, दोनों तरफ पावर रेज करेंगे, n upon one minus n, तो n upon one minus n, A की power n upon one minus n cos n theta upon one minus n, तो ये अपने पास में एनवेलप आ गया। तो एनवेलप में वही करना है अपने को, जो भी पैरामीटर होगा उसके सापेक्ष हम आंशिक अवकलन करेंगे और आंशिक अवकलन करके उस पैरामीटर को दी गई इक्वेशन से एलिमिनेट करेंगे। यहाँ पर भी अपन ने वही सेम वर्क किया कि पहले अपन ने, क्योंकि हमको आर और इनको हटाना था, आर पहले ही हटा लिया और अब ये दो नंबर में अपने पास में पैरामीटर केवल अल्फा रह गया, इसलिए पार्शियल डिफरेंशिएट किया है ना। अब डिफरेंशिएशन का थोड़ा अपने को लॉग लेने में सुविधा रही, इसलिए हमने लॉग ले लिया यहाँ पर और इसको एलिमिनेट कर लिया। तो इस प्रकार से आप एनवेलप की प्रॉब्लम्स कर सकते हैं।